मेरे घर में नॉनवेज बनाने की ड्यूटी मेरे पापा को दी गई है क्योंकि वो बहुत टेस्टी बनाते हैं। आज मैं एक रेसिपी लेके आई हूँ, वो है मटन की रेसिपी एंड ये पापा के स्टाइल में बताऊँगी। गाइस इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है ना, बहुत ही ईजी एंड बहुत ही ज़्यादा एंड आज तो क्वांटिटी बहुत ज़्यादा थी मटन के लाइक सेवन टू एट के क्योंकि बहुत सारे गेस्ट आए थे। तो आप अगर चाहो तो ऐसे ट्राई कर सकते हो। सबसे पहले तेल लेना है, उसमें जीरा और हींग डालने के बाद तेजपात डाल ले एंड उसके बाद प्याज डाल लेना है। थोड़े से फ्राई करने के बाद मटन डाल लो एंड उसमें डाल दो हल्दी और नमक। अच्छे से फिर फ्राई कर लेना है फॉर ट्वेंटी मिनट्स एंड अब मसाला रेडी करेंगे, एक साथ सब कुछ डालेंगे। सबसे पहले जिंजर गार्लिक का पेस्ट, काला मिर्च एंड उसके बाद धनिया पाउडर, जीरा पाउडर एंड हल्दी और नमक फिर से डालेंगे। फिर सबको अच्छे से मिक्स करके डाल देंगे डायरेक्ट मटन में एंड अच्छे से फ्राई करने के बाद हम इसे फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए अच्छे से ढक देंगे एंड बीच बीच में हल्के हाथों से इसे हम दो बार चला लेंगे। एंड गाइज ये जितना इजी प्रोसेस है ना, इतना ज़्यादा टेस्टी भी बनता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। सब्सक्राइब।